एनटीएससी तो नहीं हुआ बट आपके साथ बहुत कुछ सीखने को इस जर्नी में मिला। JEE मेंस, JEE या नीट की Pre-foundation क्या होता है यह ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बहुत अच्छे से बताया हुआ है कि अगर आप एनसीईआरटी का सिलेबस देखोगे तो बहुत छोटा है। class 9th डायरेक्टली रिलेटेड है क्लास 11 से, Physics Chemistry Biology की बात करूं तो 10th रिलेटेड है 12th से। तीनों तरीके से पढ़ सकते हो, यानी कोई बैरियर नहीं है, सिर्फ आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा। इस बैच में आपको वही सारी चीजें मिलती है। तो कभी भी आपको हेल्प मिली हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नमस्कार, जय हिंद। अगर आप अपने जीवन में खूब सारा मेहनत कर रहे हैं तो अपने आप पर भरोसा रखिएगा, इसका फल आपको जरूर मिलेगा। और इसका रिजल्ट आपको मैं दिखाने वाला हूं कि मेरे साथ कई सारे बच्चे एनटीएससी की प्रिपरेशन करते थे 2021 के बैच में, 2022 के बैच में, 2023 के बैच में। उन बच्चों को एक निराशा देखने को मिली कि उनके एनटीएससी के एग्जाम कंडक्ट नहीं हुए, लेकिन उन बच्चों ने बहुत मेहनत की थी और आज आपको उसका परिणाम दिखाने जा रहा हूं। मेरे सामने कुछ बच्चों के रिजल्ट मेरे पास हैं, क्योंकि कई सारे बच्चे हो सकता है अब मेरे से 2 साल 3 साल पीछे छूट चुके हैं, तो उनके पास कॉन्टैक्ट है या मेरे से शेयर कर पाए या नहीं कर पाए, बट जिन बच्चों ने शेयर किया उनकी बातें मैं कुछ आपको दिखा देता हूँ। ये यथार्थ है, बहुत अच्छा बच्चा है, मेरे साथ 2022 में एनटीएससी की प्रिपरेशन कर रहा था, उस समय भी बहुत मेहनत करता था, बहुत काम करता था। इस साल उसने JEE मेंस के दोनों ही अटेम्प्ट में 99 परसेंटाइल के भी ऊपर स्कोर किया, 99.58। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, ध्यान रखिएगा। इसकी सीआरएल रैंक 6767 थी, यानी अब इसको टॉप की एनआईटी कॉलेज मिलेगी with a very good branch. और एडवांस में भी इसके 8521 रैंक आई है, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इसके बाद मिशन एनटीएससी 2022 के नाम से एक बच्चा था मेरे साथ प्रिपरेशन करता था, वो JEE की तैयारी करना चाहता था, कहता कि कहता था कि भैया मैं आपके साथ एनटीएससी के लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ, इसमें भी अच्छा करूंगा और आगे जाकर मुझे JEE क्रैक करना है। मैंने कहा बच्चा मेहनत करते रहो। इस बच्चे का नाम शीतल है और शीतल ने भी JEE मेंस के पहले और दूसरे अटेम्प्ट में दोनों में ही 99 परसेंटाइल से ऊपर स्कोर किया और एडवांस में इसकी भी रैंक अप्रॉक्सीमेटली 8500 थी जनरल रैंक, और इसकी रैंक 4000 कुछ थी, 4000 कुछ थी JEE एडवांस की रैंक, कैटेगरी रैंक। तो इस बच्चे ने भी बहुत अच्छी अचीवमेंट की। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो एक तीसरा बच्चा था मेरा आयुष प्रसाद के नाम से। इस बच्चे ने मुझे एक मैसेज देखा कि मैंने शेयर किया हुआ है अपने 2-3 बच्चों का कि इन बच्चों ने 99.58 परसेंटाइल स्कोर किया मेरे एनटीएससी के बैच से। तो इसने उस मैसेज का रिप्लाई किया कि भैया मैं भी आपके 2022 के ही बैच का हूं और एनटीएससी तो नहीं हुआ बट आपके साथ बहुत कुछ सीखने को इस जर्नी में मिला, Foundation स्ट्रॉन्ग करने में आपका काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा मेरे 10th में, और मेरी JEE मेंस की परसेंटाइल आई है 99.41 परसेंटाइल और रैंक मेरी आई है 9576। इस बच्चे ने भी एडवांस क्रैक किया है, इसकी भी रैंक एडवांस में 9000 के आसपास है। तो मेरा कहना सिर्फ इतना है कि अगर आप मेहनत कर रहे हो तो आप बिल्कुल सफल होगे। इसके बाद एक और बच्चे ने मुझे मैसेज किया, अंकुर सिंह ने, ये भी 2022 के बैच का है। हेलो सर, सर मैं आपके एनटीएससी 2022 बैच का ऑनलाइन स्टूडेंट हूँ, अभी JEE एडवांस का रिजल्ट आया है, और मैं आपको प्राउडली बताना चाहता हूं कि मेरी rank A I R three five three five आई है, यानी पैंतीस सौ रैंक आई, इसको टॉप आईआईटी मिलेगी। सर मैं आपको दिल से thanks कहना चाहता हूं, क्योंकि अगर आपने टेंथ क्लास में मेरे को एनटीएससी की प्रिपरेशन के दौरान कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करने के तरीके से इंट्रोड्यूस नहीं कराया होता तो मैं शायद ही ये रैंक ला पाता। उस एनटीएससी की प्रिपरेशन ने मेरे को कंपटीशन में एक एज दिया जिससे मैं अपने पोटेंशियल पर परफॉर्म कर पाया, और वो अनअकैडमी वाली क्लासेस से मैंने बहुत कुछ नया सीखा जिससे मैंने लॉन्ग इंप्लीमेंट करूंगा। सो एट लास्ट आपको और कुणाल सर को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ये बच्चे भी मेरे साथ 2022 के बैच में Pre-foundation एनटीएससी की प्रिपरेशन कर रहे थे। साहिल चटर्जी, ये भी बहुत अच्छा बच्चा था, ये भी हमारे 2022 के बैच का था। सर शायद आप मुझे ना जानते हो, बट जब मैं 2021-22 में आपके यूट्यूब पे पूरा एनटीएससी का सिलेबस करवाया था तो मैंने तैयारी करी थी, पर पेपर ना हो पाया था, लेकिन मैथ की तैयारी से लॉजिक काफ़ी स्ट्रांग हो गया, जिससे Physics और फिजिकल Chemistry में मुझे बहुत हेल्प हुई। और आज सर NEET 2024 में मेरे 672 रैंक, 672 मार्क्स आए हैं आउट ऑफ 720। बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये वो बच्चे हैं जो तीन तीन साल, चार चार साल, दो दो साल की मेहनत में इस एग्जाम को क्रैक कर रहे हैं, जिसको कई सारे बच्चे मेहनत करने के बाद भी क्रैक नहीं कर पाते हैं। तो मैं आपको इनके एग्जाम्पल से क्या सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। देखो, आप YouTube पर बहुत सारे भैया दीदी टीचर्स को फॉलो करते होंगे, वो आपको लगातार ये कहते होंगे कि आपको बोर्ड्स में इतना परसेंटेज लेकर आना है। मैं हम, मैं भी कहता हूं कि बोर्ड्स में अच्छा परसेंटेज लेकर आना है, लेकिन मेरी हमेशा अपने बच्चों से ये रिक्वेस्ट होती है कि जिस तरीके से कंपटीशन आगे बढ़ रहा है, जिस तरीके से नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स बढ़ रहे हैं, उस हिसाब से कंपटीशन बहुत हाई हो गया है। उसके लिए आपको समय से प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी, आपको एआईआर लेकर आना पड़ेगा, आपको सबसे अव्वल बनना पड़ेगा। ये कैसे अचीव होगा, ये मैं बच्चों को लगातार बताता हूं। मान लीजिए आप class 9th में हैं या फिर आप क्लास 10th में हैं, ठीक है, आपको कुछ अलग नहीं पढ़ना है। आप अगर JEE मेंस, JEE या NEET की Pre-foundation क्या होता है, यह ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बहुत अच्छे से बताया हुआ है। एक छोटी छोटी बात आपको बता देता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत सारा कंटेंट यहाँ पर JEE मेंस, JEE NEET के Pre-foundation से रिलेटेड मिलेगा। नाइन्थ और टेंथ में क्या इलेवेंथ ट्वेल्थ की चीजें पढ़नी है? नहीं भाई, आपको सिलेबस सेम पढ़ना है, बट सिलेबस को एडवांस लेवल तक पढ़ना है। एडवांस लेवल का मतलब क्या होता है भैया? एडवांस लेवल का मतलब ये होता है कि अगर आप एनसीईआरटी का सिलेबस देखोगे तो बहुत छोटा है, उसमें बहुत सारी चीजें अब डिलीट हो गई हैं, लेकिन वो सारी चीजें जाकर JEE मेंस, JEE एडवांस में आगे चल के इलेवन ट्वेल्थ में काम देती हैं, क्योंकि class 9th directly related है क्लास 11 से। Physics Chemistry Biology की बात करूं तो टेंथ रिलेटेड है ट्वेल्थ से, बट अगर मैं मैथ की बात करूं तो ninth plus tenth combined related है इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ से। तो आप देखोगे कि जिसका बेस मजबूत होगा, यानी नाइन्थ टेंथ में आपको खूब मेहनत करना सीखना है।
आपको यहाँ पर JEE मेंस क्रैक नहीं करना है, आपको सिलेबस इलेवेंथ का नहीं पढ़ना है, आपको मेहनत करना सीखना है, आपको बैठना सीखना है, आपको बुक रीडिंग सीखनी है, आपको लर्निंग सीखनी है, आपको प्रॉब्लम प्रैक्टिस सीखना है। ये सारी चीजें आपको सीखनी है। और इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको केवल अपने बोर्ड के सिलेबस पर स्टिक नहीं रहना चाहिए, आपको Pre-foundation स्टार्ट करनी चाहिए। अब ये करने के लिए आप कुछ भी कर सकते हो। आप, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप ऑनलाइन करना शुरू करो, चाहे ऑफलाइन करना शुरू करो। आप ऑनलाइन में यूट्यूब से फ्री करना चाहो, जो आपको Pre-foundation Level का कंटेंट देता हो, या फिर आप कोई कोर्स परचेज कर लो, या फिर आप किसी ऑफलाइन कोचिंग में इंक्लूड हो लो। जो, जो आपका सामर्थ्य हो, जिस तरीके से आपके पेरेंट्स की फाइनेंशियल सपोर्ट आपको मिल सके, उस तरीके से करो। आज के ज़माने में कोई बैरियर नहीं है। आप फ्री में पढ़ना चाहो फ्री में पढ़ सकते हो। आप तीन से चार हजार रुपए लगाकर पढ़ना चाहो तीन से चार हजार रुपए लगा के पढ़ना पढ़ सकते हो। आप तीस से पचास हजार रुपए लगा के पढ़ना चाहो आप तीनों तरीके से पढ़ सकते हो। यानी कोई बैरियर नहीं है, सिर्फ आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा। भैया मैं class 9th में हूं, मुझे कितना पढ़ना चाहिए, मुझे क्या पढ़ना चाहिए, सारे आपके सवाल आते हैं। मैं आपको असिस्ट करने के लिए हमेशा हूं। अगर आप 9th में हैं, अगर आप 10th में हैं, तो आप अपने स्कूल करिकुलम के अलावा प्रैक्टिस पर बहुत ध्यान दीजिए। आपकी डेली की स्टडी कितनी होनी चाहिए। अगर मान लीजिए कि आप 9th में हैं, आप 10th में हैं, आप स्कूल कितना जाते हैं, आप अप्रोक्सीमेटली 6 से 7 घंटे स्कूल में बिताते हैं। आप उसके बाद अगर कोई कोचिंग पढ़ते हैं तो आप 1 से 2 घंटे की कोचिंग करते हैं। अब इसके बाद अगर आप सोते कितना है, आप 7 से 8 घंटे सोते हैं मैक्सिमम मानो तो 8 2 10 7 17। अब इस 17 के बाद मैं मान के चलता हूं कि आप इंटरटेनमेंट भी करते हैं, ये भी मैं मान के चलता हूं कि 2 टू 3 आवर का इंटरटेनमेंट, 17 3 20। अब इसके बाद मैं कहता हूं कि बस आप इतनी सेल्फ स्टडी की आदत बना लीजिए 4 आवर डेली। ये मिनिमम मैं बता रहा हूं कि अगर आप 4 आवर डेली की सेल्फ स्टडी class 9th 10th से आदत बनाते हैं तो आपको इसका रिजल्ट आपके आने वाले सालों में 11th और 12th में मिलेगा। आपको ये समझ में आ जाएगा कि कंपटीशन क्या होता है, कैसे बैठकर पढ़ा जाता है, कैसे चीज़ें याद की जाती हैं, नए सवाल कैसे लगाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें आपको 9 10th में सीखनी है। आपको लोग दुनिया की चीज़ें बताएंगे कि 10th में ये करना चाहिए, 10th में वो करना चाहिए, ऐसे करने से 98% आएंगे, खूब मजे करो। मजे करना चाहिए, मजा करना मैं मना नहीं कर रहा हूं। मैंने कहा ना entertainment is very important for life, इसको छोड़ना नहीं है, लेकिन आपको एफर्ट भी करना है। एज ए स्टूडेंट आपको मेहनत भी खूब सारी करनी है। आपको 4-5 घंटे की डेली की सेल्फ स्टडी निकालने की आदत बनानी पड़ेगी 9-10 से। ये वो बच्चे, इन बच्चों को परिणाम आपको क्या लगता है कि एक दिन में मिला है? ये बच्चे 3-3 साल 4-4 साल से अपने आप को घिस रहे हैं। ये अपने आप को उस तरीके से बना रहे थे कि आज ट्वेल्थ के एग्जाम देने के साथ साथ इसके ट्वेल्थ में भी 90 94 परसेंट के आसपास आई है क्या, मुझे याद नहीं है, अगर इससे ज़्यादा होगी तो बता देना कमेंट सेक्शन में। और अगर आप मेरी वीडियो से कभी भी आपको हेल्प मिली हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, इससे आगे आने वाले मेरे बच्चों को काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा, वो भी बच्चे सीखना चाहेंगे। तो इन बच्चों की इस मेहनत का ही रिजल्ट है कि आज ये ट्वेल्थ में ही इस एग्जाम को क्रैक कर पा रहे हैं। तो आपको भी समझना पड़ेगा कि आपको समय के साथ चीज़ों को शुरू करना पड़ेगा। अगर आप इस कंपटीशन के पूरे एनवायरनमेंट में निखर कर बाहर आना चाहते हैं तो आपको समय के साथ चीज़ों को स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप class 9th के हैं वेल एंड गुड, अगर आप क्लास 10th में भी आ गए हैं तो आपके पास भी इनफ समय है कि अपने बेस को मजबूत किया जाए। सिर्फ बोर्ड में अच्छा परफॉर्म करने से आपको कुछ नहीं होने वाला है। बोर्ड में अच्छा परफॉर्म करोगे बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा कि अगर आपको आगे चल के बड़े कंपटीशन क्रैक करने हैं तो कंपटीशन का एनवायरनमेंट अभी से क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं क्रिएट करना तो मेरे पास भी आपके लिए एक बहुत बेहतरीन सी चीजें हैं। स्पार्क बैच मैंने बनाया हुआ है। ये स्पार्क बैच बहुत अच्छे तरीके से मैंने डिजाइन किया है। class 9th का भी बच्चा इसमें एनरोल कर सकता है, क्लास 10th का भी बच्चा एनरोल कर सकता है। इस बैच को आप चाहे जब एनरोल कर सकते हैं। ये बैच रिकॉर्डेड है। अब आप लोग कहेंगे कि भैया रिकॉर्डेड कोर्स आप बेच रहे हो। देखो मैं बहुत सब सारी चीजें प्लान करके काम करता हूं। मैं रिकॉर्डेड बेचता हूं, लेकिन उसके साथ मैं मेंटोरशिप देता हूं। मेंटोरशिप बहुत बड़ी चीज होती है। आप जो लाइव क्लास करते हो क्या उसमें कुछ अलग पढ़ते हो? नहीं, कुछ अलग नहीं पढ़ते हो। टीचर आपके स्क्रीन के उस तरफ है, वो आपको पढ़ा रहा है, वो जितना पढ़ाएगा उतना आप पढ़ोगे। रिकॉर्डेड क्लास में क्या होता है, उधर भी टीचर है वो भी पढ़ा रहा है, और इधर भी आप टीचर हो पढ़ रहे हो, मतलब स्टूडेंट हो पढ़ रहे हो, कुछ अलग नहीं है। यहाँ फायदा है आपके साथ वो बातचीत वाली जो कन्वर्सेशन होती है ना क्लासेस में, वो कम होगी, वो खराब नहीं होती है, वो एंटरटेनमेंट क्लास को अच्छा बनाने के लिए, एंगेजिंग बनाने के लिए की जाती है। बट रिकॉर्डेड कोर्स में आपको वो चीज़ें नहीं मिलती हैं। इससे आपको क्वालिटी कंटेंट एक लिमिटेड टाइम में, एक अच्छे टाइम में मिलता है। ठीक है, अब आपको उसको देखना है, आप अपने समय के अनुसार उस चीज़ को कर सकते हैं। तो इस बैच में आपको वही सारी चीज़ें मिलती हैं। तो थोड़ी सी चीज़ें मैं बैच के बारे में बता देता हूँ कि spark batch both ninth plus tenth के लिए है। अगर आप नाइन्थ में हैं तो आप नाइन्थ के लिए एनरोल करिए, टेंथ में है तो टेंथ के लिए एनरोल करिए। आपको क्या मिलेगा इसमें? कंप्लीट वीडियो लेक्चर मिलेगा, और ये वीडियो लेक्चर आपके Pre-foundation के लिए तो हेल्पफुल है ही, साथ ही साथ अगर आप बोर्ड्स की भी प्रिपरेशन कर रहे हो ना, जो आपको क्लास टेंथ या class 9th का बोर्ड देना है, उस बोर्ड एग्जाम या फिर अपने स्कूल एग्जाम में भी हेल्प करेगा। वीडियो लेक्चर के साथ साथ आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, हैंड रिटन नोट्स के साथ आपको डीपीपी मिलेगी, हमारे कोचिंग का मटेरियल आपको मिलेगा, रैंकर्स स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा पीडीएफ के फॉर्म में, इन सब के आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, और सबसे बड़ी चीज टेस्ट भी मिलेगा, और सबसे बड़ी चीज अब बताऊंगा, आपको मेंटोरशिप मिलेगी। और ये मेंटोरशिप की सीट हमारी लिमिटेड है, अब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सीटें नहीं बची हुई हैं, कुछ लिमिटेड सीटें हैं। इस सीट के बारे में आप पता लगाने के लिए आप इस नंबर पर एक बार कॉल कर लीजिएगा कि क्या अभी भी सीट बची हुई है मेंटोरशिप की, क्योंकि हम लोगों ने ये तय किया है कि हमें ज़्यादा बच्चे नहीं पढ़ाने हैं। Hundred student of hundred student of ninth और हंड्रेड स्टूडेंट ऑफ टेंथ, ठीक है। इसके बाद बैच ओपन रहेगा, आप बैच में एनरोल कर सकते हैं, लेकिन आपको मेंटोरशिप नहीं मिलेगी। आपको मेंटोरशिप चाहिए, आपको मेंटोरशिप में क्या मिलती है, आपको हर वीक का प्लानर दिया जाता है कि आपको ये ये वीडियोस देखनी है, आपके टेस्ट असाइन किए जाते हैं, आपसे हर वीक अपडेट लिया जाता है कि आप काम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। आपको पर्सनली कोई प्रॉब्लम फेस होती है तो उसको भी हैंडल किया जाता है। इसमें डाउट सॉल्विंग भी ली जाती है, तो डाउट सॉल्विंग भी कर सकते हैं आप। डाउट्स अगर आपके आते हैं तो वो सारी चीजें आप पूछ सकते हैं अपने टीचर से। अब ये सारी चीजें आपको मिलेगी कहाँ, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। आपको सबसे पहले हमारा एक ऐप डाउनलोड करना है, Rankers Foundation का ऐप है हमारा। ये Rankers Foundation का ऐप आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। वहां से आप क्या कर सकते हैं, इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा और लॉगिन करिएगा एज ए स्टूडेंट ना, लॉगिन एज ए स्टूडेंट करिएगा और उसके बाद वहां पर आपको SPARK 2.0 दिखेगा और उसकी प्राइस दिख रही होगी थ्री ट्रिपल नाइन। अगर कोई अच्छा सा कूपन कोड अवेलेबल होगा तो उस कूपन कोड को अप्लाई कर दीजिएगा और I am interested पर जब आप क्लिक करेंगे तो वहां से आपके पास एक मैसेज जाएगा, वहां से आप पेमेंट कर देंगे और आप इसमें एनरोल कर लेंगे। जब आप एनरोल कर लेंगे तो हमारी टीम यानी मैं और कुणाल सर, हमारी टीम यही है, मैं और कुणाल सर आपको कांटेक्ट करेंगे और आपकी मेंटोरशिप उसी दिन से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। कई सारे बच्चे अभी तक जुड़ चुके हैं, अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं, आप भी मेहनत करना चाहते हैं हमारे साथ और इसी तरीके का रिजल्ट लेकर आना चाहते हैं तो बिल्कुल आपका स्वागत है। आइए मिलकर मेहनत करते हैं और अपने आप को एक अलग सा एज देते हैं और उस भीड़ से अपने आप को डिफ्रेंशिएट करते हैं और एक दूसरे टाइप की मेहनत स्टार्ट करते हैं अपने क्लास नाइन टेंथ की Pre-foundation से ही, ठीक है। तो जो भी बच्चे इनरोल करना चाहते हैं, make sure as soon as possible enrol कर लीजिएगा SPARK 2.0 में। इसमें किसी भी प्रकार की आपको कोई दिक्कत महसूस नहीं होगी, सब कुछ मिलेगा आपको, सब कुछ कराया जाएगा। अच्छा, इसके साथ ही कई सारे बच्चे आईओएस यूजर्स होंगे तो उनको बता दूं कि आपको क्या करना है, web dot class plus app, class plus app dot com search करना है। वहां पर आपसे लॉगिन नंबर और ऑर्गेनाइजेशन कोड मांगा जाएगा, तो आप यू आई एल ई एम डाल दीजिएगा, आपको ये मिल जाएगा हमारी वेबसाइट। वहां से भी आप इनरोल कर सकते हैं और वहां से भी परचेज करके अपने लैपटॉप पे इसको चला सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपके अंदर एक थोड़ी सी पॉजिटिविटी आई होगी कि हाँ, मुझे नाइन टेन से अगर प्रिपरेशन करनी है तो उसका मुझे क्या फायदा मिलेगा। मुझे उसका ये फायदा मिलेगा कि इन भैया और दीदी की तरह मैं भी 2027 और 2028 या जब भी मैं अटेम्प्ट करने जाऊंगा JEE और NEET जैसा बड़ा कंपटीशन, मैं उसको पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक करूंगा।
ठीक है। तो that's all from my side, best of luck. आइए, आपका स्वागत है स्पार्क बैच 2.0 में, मिलकर मेहनत करते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।